नमस्कार प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आज है हमारे पास इंग्लिश की Worksheet और Worksheet नंबर है 133। चलिए देखते हैं आज की Worksheet में हमें क्या करने को मिला है। इसको रीड करना शुरू करते हैं। Good morning lovely students, hope you all are spreading happiness with your smiles. यानी कि आपको गुड मॉर्निंग बोला है और होप है यानी कि आशा है कि आप खुश होंगे और दूसरों को भी खुश रख रहे होंगे, अपनी हैप्पीनेस को स्प्रेड कर रहे होंगे, फैला रहे होंगे विद your smiles, यानी कि अपनी मुस्कान से आप दूसरों को भी हैप्पी कर रहे होंगे, ये आपसे आशा है। चलिए पढ़ते हैं पहले क्वेश्चन को। The following line is from the poem, read it carefully. तो जो हमने पोएम पढ़ी थी The Balloon Man, उससे एक लाइन है, उसको रीड करना है केयरफुली, केयर के साथ, यानी कि अच्छे से ध्यान से। Some are big and some are small. तो बिग और स्मॉल को यहाँ पे अंडरलाइन किया है। सम आर बिग यानी कि कुछ तो बिग हैं, बड़े हैं, एंड सम आर स्मॉल और कुछ, सम मतलब कुछ, छोटे हैं। The two words big and small are the opposite of each other. तो यहाँ हम देख रहे हैं अपोजिट मीनिंग आ रहा है, यानी कि बिल्कुल उल्टा मीनिंग आ रहा है दोनों का, एक बड़ा दिखा रहा है तो एक छोटा बता रहा है। Look at a few more opposite words along with the pictures below. तो यहाँ पे हम पिक्चर्स को देख के कुछ और अपोजिट वर्ड्स भी देखेंगे, जैसे फुल, ये तो भरा हुआ है, और एम्प्टी खाली है। ओल्ड और यंग, ओल्ड मतलब कि ज्यादा एज हो गई है और यंग मतलब कम एज है, यानी कि कम उम्र है। नेक्स्ट देखते हैं फास्ट, स्लो। फास्ट मतलब होता है तेज स्पीड से, स्लो मतलब धीरे। लाइट, यहां हम लाइट देख रहे हैं। डार्क, तो जहां लाइट नहीं है उसको हम डार्क बोल रहे हैं। आगे पढ़ते हैं। Now let us rewrite. Rewrite मतलब री मतलब दोबारा, राइट मतलब लिखना है, दोबारा लिखना है किसको, the sentences given below. जो नीचे सेंटेंसेस दिए हैं उनको हमें दोबारा लिखना है using the opposite of the underline words. तो जो अंडरलाइन यहाँ पे वर्ड्स कर रखे हैं उनके अपोजिट वर्ड्स को यूज करके हमें यहाँ सेंटेंसेस को दोबारा से लिखना है। तो पहले ए वाला सेंटेंस देखते हैं। I can run really fast.
तो फास्ट का अपोजिट तो हमने अभी देखा था, स्लो है। तो स्लो वर्ड का यूज करते हुए हम यहाँ पर एक सेंटेंस बनाएंगे। तो यहाँ हम बाकी सेंटेंस को सेम रखेंगे, I can run really, और फास्ट की जगह हम उसका अपोजिट वर्ड स्लो यूज करेंगे। I can run really slow. B sentence देखते हैं अब। The cupboard in my room is full, यानी कि जो मेरे रूम में कबर्ड है, आप कपड़े वगैरह रखते हैं अपने रूम में कबर्ड में, तो वो फुल है। इस सेंटेंस से हमें ये पता लग रहा है। उसका अपोजिट क्या होगा? फुल का अपोजिट अभी देखा था हमने, एम्प्टी। तो एम्प्टी वर्ड का यूज करेंगे हम फुल वर्ड की जगह। बाकी सेंटेंस को हम सेम रखेंगे। तो चलिए लिख देते हैं, the cupboard in my room is empty. Second देखते हैं अब, as we are talking about the rainbow, let us check out this rainy day scene and write a few sentences based on the hints provided in the cloud. यानी कि यहाँ पे क्लाउड पे कुछ वर्ड्स दिए हैं, कुछ हिंट हमें दिए हैं। हमें क्या करना है? Let us check out this rainy day scene. तो जहाँ पिक्चर में हमें क्या दिखाया हुआ है, रेनी डे सीन है एक। राइट अ फ्यू सेंटेंसेस। अब यहाँ पर इसी के ऊपर बेस्ड कुछ सेंटेंसेस हमें लिखने हैं। कौन से वर्ड्स को यूज करते हुए? ये रहे वर्ड्स हमारे क्लाउड में। तो वर्ड्स को देखते हैं। अम्ब्रेला यानी कि छाता, पुडल्स, अब ये जो पानी इकट्ठा हो जाता है, रेन वाटर जो होता है, बारिश का जो पानी होता है, वो जब ग्राउंड पर इकट्ठा हो जाता है ना, तो पुडल्स बनते हैं, छोटे छोटे पूल, पानी के छोटे छोटे पूल को हम क्या बोलते हैं? पुडल्स। क्लाउड्स हो गए हैं हमारे बादल, और रेन है यहाँ पे बारिश। तो इनसे हमें सेंटेंसेस बनाने हैं। आप अपने हिसाब से, अपने मन से भी सेंटेंसेस बना सकते हैं। अभी जो हम सेंटेंस लिखने वाले हैं वो केवल एग्जाम्पल सेंटेंस होंगे। आप अपने हिसाब से भी अपने नए सेंटेंस बना सकते हैं। पहला सेंटेंस हो जाएगा it is raining, यानी कि बारिश हो रही है। The clouds are pouring water, यानी कि बादल पानी गिरा रहे हैं। पोरिंग का मतलब होता है डालना, गिराना। थर्ड सेंटेंस क्या हो जाएगा? The man is holding an umbrella. Man के पास क्या है? अम्ब्रेला है, छाता है, यानी कि आदमी के पास छाता है। The rain water has formed puddles on the ground, यानी कि जो बारिश का पानी है उसने क्या बना दिए हैं? पुडल्स बना दिए हैं ग्राउंड पर। ये हम देख रहे हैं ना, पुडल्स। तो ये हमने इस पिक्चर को देखकर चार सेंटेंस बना लिए हैं। अब आपके मन में कुछ भी आ रहा है, कुछ और चीज़ों को देखकर माइंड में, तो आप उनसे भी अलग-अलग सेंटेंस बना सकते हैं।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कुछ डाउट्स अभी भी बाकी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।